हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं मनोज जोशी अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Manoj MLT. तो दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं उसका नाम है Hot air oven. तो आज हम जानेंगे Hot air oven होता क्या है, इसके बारे में हम प्रैक्टिकल जानेंगे इसका। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और जानते हैं Hot air oven होता क्या है। Hot air oven एक sterilization method है, एक टेक्निक है जिसके अंदर हम एक डिवाइस है जिसके अंदर हम अपने जो ऑब्जेक्ट हैं उनको हम उसमें स्टरलाइज करते हैं। स्टरलाइज मीन्स होता है, sterilization का मतलब होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को माइक्रो ऑर्गेनिज्म से फ्री करना, ठीक है। किसी भी ऑर्गेनिज्म जो ऑब्जेक्ट है हमारे पास उसको कंटामिनेशन से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से फ्री करना। माइक्रो ऑर्गेनिज्म में हो सकता है हमारा बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, पैरासाइट हो सकता है, ये जो भी जितने भी काइंड्स के माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं उनसे उसे उसको फ्री करना। इसीलिए हम sterilization का इस्तेमाल अपने लेबोरेटरी में करते हैं। तो उन्हीं में से जो हमारा Hot air oven है वो आ, हमारा है ड्राई हीट sterilization में हम इसका इस्तेमाल करते हैं अपने Hot air oven का। तो हम जानेंगे इस Hot air oven में क्या क्या चीज़ें रहती हैं, हमें कैसे इसका इसको हम अपनी लेबोरेटरी में इसको यूज़ करते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं Hot air oven को कैसे हम अपनी लेबोरेटरी में यूज करते हैं। ये हमारा Hot air oven है, इसे हम इस्तेमाल करते हैं sterilization के लिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें रहती हैं हमारे Hot air oven में। सबसे पहले हम इसके आउटर साइड में देखें तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। ये हमारा ऑन ऑफ का है, यहाँ से हम जब हम इसको हम रोटेट करते हैं तो ये ऑन हो जाता है। ये मेन इंडिकेटर है, ठीक है, ये ऑन हो जाता है। यहाँ पर रेड लाइट हमें देखने को मिलती है और यहाँ पर जब हम इसको रोटेट करते हैं दोबारा तो ये ऑफ हो जाता है, ठीक है। ऑन ऑफ का जो मेन स्विच है ये है, ठीक है। ये दो इंडिकेटर हैं, ठीक है। ये क्या है, ये भी मेन इंडिकेटर है। ये इंडिकेटर है, कंट्रोल करता है टेम्परेचर को। जो हमारा Hot air oven है इसके अंदर का जो टेम्परेचर है उसे कंट्रोल करता है। अगर हमने अपने जो सेट टेम्परेचर किया है हमने अपने Hot air oven का, अगर उससे ज़्यादा हो जाता है Hot air oven के अंदर का टेम्परेचर तो ये ऑटो कट हो जाता है, खुद ही ऑटो कट हो जाता है, ठीक है। अगर जो हमने सेट किया है उससे कम हो जाता है तो फिर ये क्या करता है, दोबारा फिर क्या करता है, हीट होने लगता है, ठीक है।
और फिर उसके बगल में आपको जो दिख रहा है ये हमारा आप देख पा रहे हैं टेम्परेचर सेटिंग नोब। यहाँ से हम टेम्परेचर को सेट करते हैं, यहाँ से हम टेम्परेचर को सेट कर सकते हैं। अगर हमें कम करना है तो हम अपने लेफ़्ट साइड को रोटेट करेंगे। अगर हमें इसको इंक्रीज करना है, इसको टेम्परेचर को बढ़ाना है तो हम इसको अपने राइट साइड में रोटेट करेंगे, ठीक है। तो ये है हमारा hot air oven का आउटसाइड का जो इसमें रहती हैं ये सारी चीज़ें। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो इसका मैक्सिमम टेम्परेचर होता है दोस्तों 250 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये 250 डिग्री सेल्सियस का मैक्सिमम टेम्परेचर है। और ऊपर से मैं आपको इसका और चीज़ एक चीज़ और दिखा देता हूँ। ये है दोस्तों जो मेन है, यहाँ पर हमें टेम्परेचर देखने को मिलता है, ठीक है। ये टेम्परेचर के लिए थर्मामीटर है, इसका एक साइड अंदर इस ऑटो ये hot air oven के अंदर रहता है जो हमें टेम्परेचर को बताता है, और जो दूसरा साइड है ये बाहर रहता है, इसमें हमें टेम्परेचर हमें देखने को मिलता है, अंदर का टेम्परेचर क्या है हमने जो सेट कर रखा है वो हमें इसमें देखने को मिलता है। ये क्या है, thermostat, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर देखेंगे, और जो ये आपको दिख रहा है ये ये जैकेट है, ठीक है। ये मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जैकेट है, ये बनी होती है ग्लास वूल फाइबर से बनी होती है, और ये डबल डबल वॉल इंसुलेटेड इंसुलेटर होती है। इसके जो डबल वॉल है, ये डबल वॉल इसके बीच में दोस्तों जो हमारा ग्लास वूल फाइबर इसके अंदर इसके बीच में डला रहता है, जो क्या करता है हमारा जो अंदर का जो टेम्परेचर है, जो हीट है उसे बाहर आने से रोकता है, ठीक है। इसके अंदर जो ये आपको जैकेट दिख रही है, इसके अंदर क्या होता है, ग्लास वूल फाइबर, ठीक है। ग्लास वूल फाइबर इसके अंदर डला रहता है पूरे में, जो क्या करता है जो अंदर का टेम्परेचर है hot air oven का जो अंदर का टेम्परेचर है उसे बाहर आने से ये रोकता है, ठीक है। तो अब हम अंदर के जो चीज़ें हैं उनको देखेंगे। ये आपको ये सारी ये जो आपको दिख रहा है ये ट्रे है, इसमें हमें अपना ऑब्जेक्ट रखना होता है जो हमें स्टेलाइज करने हैं। हम इसमें स्टेलाइज क्या क्या करते हैं दोस्तों, जो भी ग्लास वेयर्स होते हैं, जैसे हमारे टेस्ट ट्यूब होते हैं, पेट्री डिश होते हैं, फ्लास्क होते हैं, जो भी ग्लास वेयर्स होते हैं हम इसमें रख इस इसमें रखते हैं और उन्हें स्टेलाइज करते हैं। और साथ में जो पाउडर्स होते हैं जैसे स्टार्च और जिंक ऑक्साइड और सल्फाडाइजिन, ये पाउडर जो होते हैं हम इसमें स्टेलाइज करते हैं। इसमें ध्यान रखें कि हम इसमें रबर वाली और प्लास्टिक की चीज़ों को स्टेलाइज नहीं कर सकते, क्योंकि ये हीट जब जनरेट होती है इसमें तो ये उसे पिघला देता है और चिपक जाता है और वो मेल्ट हो जाती है यहीं पे। तो इससे जो हमारा हॉट एयर है एयर ओवन है उसमें उसके ख़राब होने में होने का ख़तरा रहता है। और दोस्तों हम इसमें स्टेरिलाइज करते हैं, जैसे हम जो भी जो भी मेटलिक इक्विपमेंट रहते हैं, जैसे सीजर है, स्काल्प है और ब्लेड्स हैं, इनको हम इसमें स्टेरिलाइज करते हैं। ठीक है दोस्तों, इतना आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ये ट्रे है जिसमें मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये जो ट्रे है इसमें ये देखिए, जो ये आपको ये पोर्स दिख रहे हैं, छिद्र छिद्र दिख रहे हैं, ये इस ये इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि जो भी अंदर हीट जनरेट होती है वो पूरे चैम्बर में सर्कुलेट हो। ठीक है, इसीलिए इनमें ये पोर्स बनाए रखते हैं। पोरस जो आपको दिख रहे हैं ये इसीलिए बनाए जाते हैं कि पूरे चैम्बर में क्या हो, हीट सर, सर्कुलेट हो। ठीक है, ताकि अच्छे से जो भी मटेरियल हमने इसके अंदर रखे हैं वो सारे स्टेरिलाइज अच्छे से हो जाएं। ठीक है, इतना क्लियर है। तो मैं आपको इसको निकाल के दिखाता हूँ, इसमें और भी चीज़ें रहती हैं। ये हमारा टेम्परेचर सेंसर है जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये टेम्परेचर सेंसर है। इससे जो अंदर का टेम्परेचर है वो हमें पता चलता है। ठीक है, अगर जो हमने सेट किया हुआ टेम्परेचर से अगर ये ज़्यादा हो जाता है तो ये ऑटो कट हो जाता है। जो आपको दिखा रहा था मैं, ऑटो कट का ये है कंट्रोल, यहाँ पर हमें ये खुद ही ऑटो कट हो जाता है। यहाँ पर हमें लाइट क्या जब बढ़ जाता है तो ये हमें ऑटो यहाँ से ऑटो कट हो जाता है। ठीक है, खुद ही। अगर इससे कम हो गया तो ये हीट यहाँ जनरेट फिर से हीट हो हीट जनरेट होगी और फिर से जो हमने सेट किया है उस लेव, सेट लेवल तक हीट जनरेट होगी, टेम्परेचर उसका सेट लेवल तक जाएगा। ठीक है, तो ये है हमारा सेंसर, टेम्परेचर सेंसर। ठीक है, जो हमें टेम्परेचर बताता है। ठीक है, जो हमने सेट किया है टेम्परेचर उसको कंट्रोल करते करता है। ठीक है, और यहाँ पर जो मैंने आपको दिखाया था बाहर से थर्मामीटर, जो हमने टेम्परेचर सेट किया होता है, जो अंदर का टेम्परेचर है यहाँ पर हमें दिखाता है। ठीक है, जो हमने टेम्परेचर सेट किया है तो अंदर इसकी एक साइड अंदर होता है जो नोब होती है, देखिए आप देख पा रहे होंगे आए हो, ये जो आपको पीला पीला दिख रहा है ये मरकरी लगी है यहाँ पर, ये आपको दिख रही है, ये यहाँ से हमें अंदर का टेम्परेचर यहाँ पे दिखता है। ठीक है, ये थर्मामीटर पे। ठीक है, और भी सारी और भी चीज़ें हैं इसमें। ये आपको वेंट दिख रहा है, ये एक राइट साइड में है और लेफ़्ट साइड में है। ठीक है, ये दो वेंट हैं। यहाँ से जो भी चैम्बर के अंदर जो hot air oven के अंदर जो भी टेम्परेचर रहता है, जब टेम्परेचर राइज होता है और जो भी गैसेस बनती हैं और जो वेपर्स बनते हैं वो यहाँ से क्या रिलीज होती हैं बाहर को। ठीक है, इतना क्लियर है। तो ये है हमारा hot air oven. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ दोबारा। ये यहाँ पर हमारा जो है सबसे ऊपर में आपको जो दिख रहा है ये हमारा टेम्परेचर थर्मामीटर है और इसका एक साइड मैंने आपको अंदर दिखाया था, ये हमें अंदर का जो टेम्परेचर है वो बताता है। और ये ये जो आपको बताया था मैंने, ये हमें जब अंदर का जो सेट टेम्परेचर किया है, हम जो टेम्परेचर हम सेट करते हैं, अगर उससे ज़्यादा होने लगता है अंदर हॉट एयर अंदर का टेम्परेचर hot air oven के, तो ये ऑटो कट हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, कंट्रोल करता है अंदर के टेम्परेचर को, ठीक है। जो मैंने आपको सेंसर दिखाया था अंदर इसका, वो सेंसर इसीलिए रखा जाता है अंदर कि जो अगर टेम्परेचर अगर जो हमने सेट किया उससे ज़्यादा हो जाता है तो ये खुद ऑटो कट हो जाता है, अगर कम हो गया तो फिर से हीट होने लगता है, ठीक है। तो और ये मैंने आपको बताया नोब है, टेम्परेचर सेटिंग नोब है, यहाँ से हम टेम्परेचर को सेट करते हैं जितना भी आपको रखना है। और ये हमारा ऑन ऑफ का है, ये मैंने ऑन किया, ये लाइट मेन स्विच है, ये है इंडी कंट्रोलर इंडिकेटर, ठीक है। ये देखिए यहाँ से मैंने ऑन किया है इसको, और ये सारा मैंने ये ट्रे है और ये इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, जो आप आइटम है आपके पास स्टेरिलाइज करने के लिए, उसके अकॉर्डिंग आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे मैंने ये निकाला, मैं इसको नीचे डाल देता हूँ, इसमें डाल सकता हूँ, इसमें डाल सकता हूँ। ये देखिए ऐसे करके हम इनको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए इनको हम एडजस्ट कर सकते हैं अपने आइटम के अकॉर्डिंग, ठीक है। इतना क्लियर है। तो मैंने आपको बताया जो ये जैकेट है ये किसकी बनी, इसके अंदर इसमें क्या रहता है, ये डबल चैम्बर इंसुलेटेड होती है और इसके जो बीच में जो इसके अंदर डला रहता है वो क्या डला रहता है, किससे कि इसमें ग्लास वूल फाइबर का ग्लास वूल फाइबर इसके अंदर डला रहता है, जो कि अंदर का जो टेम्परेचर है उसे बनाए रखने में हेल्प करता है, ताकि वो जो अंदर का टेम्परेचर है, जो हीट है, उसको बाहर नहीं आने देता है, ठीक है। इतना क्लियर है। तो दोस्तों ये है hot air oven, और जो अगला वीडियो हम बनाएंगे वो बनाएंगे ये जो बगल में इसका ये इंक्यूबेटर है इसके बारे में, ठीक है। ये hot air oven आज हमने जाना क्या होता है, हम इसमें क्या चीज़ें स्टेरिलाइज करते हैं, ग्लास वेयर्स को स्टेरिलाइज करते हैं, और, और कुछ पाउडर होते हैं जैसे स्टार्च हो गया, जिंक ऑक्साइड हो गया, ये सारी चीज़ें हम इसमें स्टेरिलाइज करते हैं। और मेटल्स जैसे स्काल्प, सीजर और ब्लेड्स, ये सारे हम इसमें स्टेरिलाइज करते हैं, ठीक है। रबर प्लास्टिक की चीज़ें हम इसमें स्टेरिलाइज नहीं कर सकते क्योंकि इसका जो टेम्परेचर जब बढ़ता है तो वो उसे क्या करती है, मेल्ट कर देती है, पिघला देती है, और वो क्या पिघल के हमारे जो है जो hot air oven है उसके अंदर जो हमारी ट्रे है उस पर चिपक जाता है, ठीक है। और इसका ख़तरा भी रहता है, ठीक है, प्लास्टिक और इन चीज़ों से, क्योंकि वो जल जाती है, ठीक है। इतना क्लियर है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।
तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ये समझ में आया होगा, ये प्रैक्टिकल hot air oven का कि हम कैसे इसको इस्तेमाल करते हैं अपनी लेबोरेटरीज़ में, क्या-क्या चीज़ें हम इसमें स्टराइज करते हैं और कैसे हम इसको इस्तेमाल करते हैं, आपने सीखा होगा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक का दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों।